Hi friends, welcome back to Kushal Institute. मैं पंकज त्रिवेदी Kushal Institute में आपका स्वागत करता हूं फिर से। पिछले दो वीडियोस में हमने बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी को लेकर कुछ बातें जानी, जिसमें पहले वीडियो में हमने देखा introduction to book keeping and accountancy और दूसरे वीडियो में हमने सिलेबस देखा FYJC Maharashtra state board में बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी के सिलेबस को जाना। आज का जो वीडियो है हमारा वो भी ऑफकोर्स FYJC 11th standard Maharashtra state board के बच्चों के लिए है और सब्जेक्ट है सब्जेक्ट है आपका OCM और आज का ये प्रेजेंटेशन है Syllabus Of O C M। OCM जिसका फुल फॉर्म है organisation of commerce and management. बच्चों आपको OCM में टोटल 8 चैप्टर्स है। देखिए ये 4 और इस तरफ 4, लेकिन ये 8 16 के बराबर है। चैप्टर्स कम है मगर उसके जो कंटेंट्स, उसके अंदर जो मटेरियल है वो बड़ा भारी है, बड़ा लेंदी है। तो आज मैं आपको OCM के 8 चैप्टर्स का इंट्रोडक्शन देने वाला हूं, थोड़ा-थोड़ा हर चैप्टर के बारे में। गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक अगर आपके पास है तो इस वीडियो को देखते वक्त गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक भी आप अपने पास रख सकते हैं, नहीं है तो कोई बात नहीं, जो भी बातें बताऊंगा उसको ध्यान से सुन लीजिए। जब टेक्स्ट बुक आ जाएगी उसको सामने रख के इस वीडियो को आप प्ले करेंगे, आपको सारी बातें उसमें पता चल जाएगी। मैक्सिमम एक चैप्टर में हमको किस किन किन चीज़ों को लेकर जानकारी मिल सकती है वो यहाँ पर बोर्ड पे मैंने लिखा है। So you can see all together there are 8 chapters. इस तरफ 4 है और इस तरफ 4 है। तो आइए पहले इन 4 चैप्टर्स को देखते हैं। OCM, Organisation of Commerce and Management, असल में ये सब्जेक्ट क्या है? आप सोचेंगे कि बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी का इंट्रोडक्शन हो गया तो OCM का भी इंट्रोडक्शन होना चाहिए। OCM के इंट्रोडक्शन के लिए स्पेशल चैप्टर है, सबसे पहला introduction of commerce and business. ये जो OCM subject है ये मोस्टली आपको समझाने वाला है कि कॉमर्स क्या है, बिजनेस क्या है, business world, commerce world, trade, industry, trade के कितने टाइप्स है, wholesale trade, retail trade, import, export, पूरा बिजनेस वर्ल्ड के बारे में अगर आपको जानना है तो ये सब्जेक्ट आपको बताएगा। In short OCM, organisation of commerce and management. आप सब लोगों ने 10th पास करके कॉमर्स लिया है, तो कोई भी आपसे पूछे कि बेटा कॉमर्स का मतलब बताओ, तो कॉमर्स का मतलब क्या है, वो भी यही सब्जेक्ट आपको बताने वाला है। ओके, इन शॉर्ट आइडिया दिया। अब इसके चैप्टर्स को समझते हैं। 4 चैप्टर्स इस तरफ है, 4 उस तरफ है। सबसे फर्स्ट चैप्टर अगर आप देखेंगे गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक में, महाराष्ट्र गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक में सबसे पहला चैप्टर है introduction of commerce and business. ये चैप्टर आपको सिखाने वाला है कि कॉमर्स क्या है, बिजनेस क्या है। उसमें चार्ट्स है, छोटे-छोटे बहुत सारे चार्ट्स हैं, उन चार्ट्स को एक साथ कंपाइल करके एक बड़ा चार्ट भी बनाया जा सकता है। So this chapter is ऑल अबाउट या whole about introduction of commerce and business. इसमें क्या-क्या सीखेंगे हम? इसमें हम सीखेंगे ह्यूमन एक्टिविटीज़, जैसे इंसान जो काम करता है वो कितने तरह की एक्टिविटीज़ हो सकती हैं, उसका एक चार्ट आएगा, non economic activities, economic activities का। फिर हम सीखेंगे एम्प्लॉयमेंट और प्रोफेशन के बारे में। अगर आपको पैसा कमाना है तो आप कहीं नौकरी करो, नौकरी करेंगे उसको कहेंगे एम्प्लॉयमेंट, रोजगार। और आप अपना खुद का व्यवसाय करते हो, जैसे डॉक्टर्स है, लॉयर्स है, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स है, वो जो काम करते हैं उसको प्रोफेशन कहते हैं। एज अ शॉर्ट नोट हम एम्प्लॉयमेंट और प्रोफेशन के बारे में थोड़ा-थोड़ा पढ़ेंगे इस चैप्टर में। बाकी जो मेन ये पूरी बुक, ये पूरा सब्जेक्ट जो बना है वो बिजनेस और कॉमर्स के बारे में, इन सब के ऊपर छोटे-छोटे शॉर्ट नोट्स है, human activities, employment, profession with their features. हम लोग पढ़ेंगे मेनली बिजनेस क्या है, यानी ये चैप्टर आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट बात सिखाने वाला है वो है business. Business with features, business के फीचर्स क्या है, लक्षण गुण क्या है, ऑब्जेक्टिव्स क्या है, हम बिजनेस क्यों करते हैं, ऑफकोर्स प्रॉफिट के लिए, लेकिन अलग-अलग कैटेगरीज के ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, सोशल ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स के बारे में पढ़ेंगे। क्लासिफिकेशन एक बड़ा सा चार्ट, एक बड़ा सा पेड़ है बिजनेस, उसके ब्रांचेस है। जैसे मैं अभी कहूँगा तो शायद आपको ना समझ में आए कि बिजनेस के दो ब्रांचेस हैं, इंडस्ट्री एंड कॉमर्स। इंडस्ट्री में पाँच छः टाइप्स की इंडस्ट्रीज होती है, कॉमर्स के दो ब्रांचेस है, trade and auxiliaries to trade. Trade के दो टाइप्स है, home trade and foreign trade. Home trade के दो टाइप्स है, wholesale and retail trade. Foreign trade में इंपोर्ट, एक्सपोर्ट, एंटरपोर्ट, और ऑक्सिलरीज टू ट्रेड में भी छः से सात ऑक्सिलरीज है। इसका पूरा एक चार्ट होगा, व्हाट इज बिजनेस, वो ये चैप्टर आपको सिखाएगा। तो बिजनेस के फीचर्स, बिजनेस के ऑब्जेक्टिव्स, बिजनेस का classification, role of profit in business, हम बिजनेस क्यों करते हैं, प्रॉफिट कमाने के लिए। तो ये प्रॉफिट इतना ज़रूरी क्यों है, बिजनेस कर रहे हो तो उसमें प्रॉफिट का रोल क्या है, वो भी ये चैप्टर आपको सिखाएगा। No profit no business, obviously. What is the main object of doing any kind of business? Profit, to earn profit. तो प्रॉफिट इतना इंपॉर्टेंट क्यों है वो आपको इसमें पता चलेगा। और डिस्टिंग्विश बिटवीन, तीन से चार डिस्टिंग्विश बिटवीन है अलग-अलग चीज़ों के बीच में, जैसे ट्रेड और ऑक्सिलरीज टू ट्रेड, इंडस्ट्री और कॉमर्स में क्या फ़र्क है, एम्प्लॉयमेंट और प्रोफेशन में क्या फ़र्क है, या प्रोफेशन एंड बिजनेस में क्या डिस्टिंग्विश बिटवीन है, वो सब आपको इस फर्स्ट चैप्टर में पढ़ने मिलेगा। So these are main points which are to be discussed, which are to be seen, which are to be read in first chapter called Introduction of Commerce and Business. Text book देखेंगे उसमें आपको इनसे, इनके अलावा कुछ एक दो पॉइंट्स एक्स्ट्रा मिलेंगे, ऐसा नहीं है, लेकिन मेनली फर्स्ट चैप्टर किसके बारे में है, किन चीज़ों के बारे में है, वो आइडिया मैंने आपको दे दिया। समझ गए? फर्स्ट चैप्टर का नाम introduction of commerce and business. अब ये जो फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे ना, तो इसी में एक वर्ड आपको सीखने मिलेगा, ट्रेड। आप देख सकते हैं सेकेंड चैप्टर का नाम ही ट्रेड है। तो फर्स्ट चैप्टर आपको ट्रेड का आइडिया दे देगा इन शॉर्ट, लेकिन सेकंड चैप्टर पूरा ट्रेड के बारे में है। अगर आप मुझसे वन लाइन आंसर पूछे कि सर व्हाट इज ट्रेड, तो ट्रेड का मतलब होता है गुड्स को खरीद के गुड्स को बेचना।
Buying and selling of goods and services is called trade. Detail में उसका मीनिंग है, पूरा पैराग्राफ में डेफिनेशंस है, वो उसके लिए पूरा ये चैप्टर बना हुआ है। गुड्स को खरीद के गुड्स को बेचना is called trade, और ट्रेड के कितने विंग्स है, ट्रेड के कितने ब्रांचेस हैं, वो पूरा ये चैप्टर आपको सिखाने वाला है। Second chapter is only about trade, जिसमें आप सीखेंगे trade of course with different types of trade, उसके साथ उसके साथ साथ ट्रेड के कितने टाइप्स है। अभी मैंने कहा ना home trade, foreign trade, retail trade, wholesale trade, foreign के अंदर इंपोर्ट एक्सपोर्ट, ये सब आप सीखेंगे। देखिए ये रहा wholesale trade, retail trade, import export, entrepot. Entrepot क्या होता है, नया ट्रेड, ऑफकोर्स आपने शायद सुना हो, हम देखेंगे इस चैप्टर में। और साथ साथ में इन सब के फीचर्स है, सर्विसेज क्या क्या देते हैं ये लोग हमको, और प्रोसीजर्स क्या है। अगर आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना है, आपको आपका अच्छा बैकग्राउंड है, आपको फाइनेंशियल सपोर्ट मिल रहा है पेरेंट्स से, और ग्रेजुएशन होने के बाद आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस करना है, तो उसके प्रोसीजर्स क्या है, कौन कौन से लाइसेंसेस लगेंगे, किससे परमिशन लेनी पड़ेगी, कौन से डॉक्यूमेंट्स बनाने पड़ेंगे, वो सब आपको सीखने मिलेगा प्रोसीजर्स में। Import procedure, export procedure and distinguish between, यही distinguish between home trade and foreign trade, distinguish between import and export, ये सब आपस में डिस्टिंग्विश बिटवीन आपको मिल जाएगा। जिन जिन चैप्टर्स में डिस्टिंग्विश बिटवीन है वो मैंने लिखा हुआ है, जिनमें नहीं लिखा उसमें उनमें डिस्टिंग्विश बिटवीन नहीं है। Second chapter is about trade. Trade means buying and selling of goods and services. देखिए पूरा ट्रेड को लेकर स्पेशल चैप्टर है। Third chapter is about small scale industries and business. अभी अभी आजकल ये कोविड आने के बाद न्यूज़ में अक्सर आपने देखा होगा एमएसएमई के बारे में। एमएसएमई एक एक्ट है जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के लिए बनाया गया है, उसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी। Small scale industry and business, जिसको स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को शॉर्ट में हम कहेंगे SSI and B for business, ये इसका शॉर्ट फॉर्म है। Small scale industry and business आप समझ गए होंगे कि जो लोग छोटी छोटी इंडस्ट्रीज, छोटा मोटा कारोबार कारोबार करना चाहते हैं, उनके लिए ये चैप्टर है। तो कैसे आप स्मॉल स्केल इंडस्ट्री स्टार्ट कर सकते हो, उसके लिए गवर्नमेंट ने कौन सा एक्ट बनाया। देखिए ये चैप्टर है छोटे मोटे कारोबार और इंडस्ट्रीज चलाने वाले लोगों के लिए, SSIB full form small scale industry and business. इसमें आप सीखेंगे, इसमें एक एक्ट है, एमएसएमई एक्ट का नाम लिया ना मैंने, उसका फुल फॉर्म है देखिए MSME, micro small and medium enterprises, MSME development act जो बना था 2006 में, जिसको मेसमेड कह सकते हैं, एमएसएमईडी, एमएसएमई के आगे डी लग गया, micro small and medium enterprises development act which was passed in the year 2006। So government of India ने 2006 में मेसमेड एक्ट पास किया था, एमएसएमईडी एक्ट पास किया था, और ये एक्ट पास किया था छोटे मोटे कारोबार और इंडस्ट्री चलाने वाले लोगों के लिए। इस एक्ट के तहत उनको क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलती है, क्या क्या हेल्प मिलती है, वो इस एक्ट में लिखा गया है। तो मेनली आपको एमएसएमईडी के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी मिलेगी, और मेन <clears throat> SSIB, small scale industries and business के बारे में आप पढ़ेंगे विथ मीनिंग, उनका क्लासिफिकेशन, उनके टाइप्स कितने हैं, स्मॉल स्केल बिजनेस कितने टाइप्स के हो सकते हैं, उनका इंपॉर्टेंस पढ़ेंगे आप, एडवांटेजेस क्या है, स्मॉल स्केल बिजनेस के फायदे क्या है, एडवांटेजेस यानी फायदे, चैलेंजेस। आजकल बहुत सारी ऐसी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज है, छोटी-छोटी इंडस्ट्रीज और बिजनेसमैन जो सफ़र कर रहे हैं, उनके लिए टिकना, सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो रहा है। They are facing so many challenges while doing their business and running their industries. तो आप ये भी पता लगाएंगे कि उनके सामने क्या-क्या चैलेंजेस है। चैलेंजेस में आप देखेंगे प्रॉब्लम्स क्या-क्या है, स्टेप्स क्या है in setting up. If you want to start your own SSI, अगर आपको खुद का एसएसआई स्टार्ट करना है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री या स्मॉल स्केल बिजनेस, तो उसकी प्रोसीजर क्या है, how can you start, what are the steps, बस। So this chapter is whole about SSIB, small scale industry and business. First समझ गए, introduction to commerce and business, second is only about trade and third is only about small scale industry. पूरा बिजनेस वर्ल्ड के बारे में ही है। OCM is the is whole about business, industry, commerce, goods को खरीदना, गुड्स को बेचना, कितने तरीके हैं, कितने ऑप्शंस हैं, वो आपको ये सिखाने वाला है। देखिए चौथा, ये जो फोर्थ चैप्टर है ना प्यारे बच्चों, डियर स्टूडेंट्स, ये फोर्थ चैप्टर पहले SYJC में हुआ करता था आज से दो साल पहले, लेकिन अभी FYJC में डाल दिया। फोर्थ चैप्टर जो है और फिफ्थ चैप्टर है, दोनों के हेडिंग सेम है। If you, you can see here forms of business organisation, this is part one, and देखो यहाँ भी forms of business organisation part two. सोचो कितना बड़ा ये चैप्टर होगा जिसको दो पार्ट में आपको बुक में दिया हुआ है, दो पार्ट्स में। सो, पहला पार्ट जो है उसका भी हेडिंग है फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, और सेकंड पार्ट का भी हेडिंग देखिए फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। अब बात करते हैं पार्ट वन की। ये जो पार्ट वन है ना, ये आपको बताने वाला है कि हमारे देश में जो बिजनेस करने वाले लोग हैं वो कितने रूप में बिजनेस कर सकते हैं। तो कितने रूप में बिजनेस कर सकते हैं उसको कहा जाता है फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन हमारे देश में जो चल रही है वो दो तरह की है, एक है प्राइवेट सेक्टर और एक है पब्लिक सेक्टर। प्राइवेट सेक्टर यानी हम सब लोग, जिसमें प्राइवेट लोग अपना खुद का छोटा-मोटा कारोबार करते हैं, और एक है पब्लिक सेक्टर जिसमें मोस्टली गवर्नमेंट इन्वॉल्व होती है। मतलब ऐसे बिजनेस जो गवर्नमेंट चलाती है उनको हम किसमें गिनेंगे, पब्लिक सेक्टर। तो पब्लिक सेक्टर को लेकर आप देख सकते हैं पार्ट टू है। So part two is about public sector and part one you can see is about private sector. तो प्राइवेट सेक्टर के बारे में आपको पता चलेगा forms of business organisation part one में। इसमें आपको पता चलेगा फाइव फॉर्म्स के बारे में। अगर आपको खुद को या आपकी फैमिली को या आपके दोस्तों को या आपके रिश्तेदारों को मिलके बिजनेस करना है तो वो किस में आएगा, प्राइवेट सेक्टर में। और प्राइवेट सेक्टर में अगर आपको बिजनेस करना है प्यारे बच्चों, my dear students, you have five options with you. See, these are the five options. सबसे पहला है सोल प्रोप्राइटरशिप। सोल प्रोप्राइटरशिप मतलब अकेला आदमी बिजनेस करेगा, कोई पार्टनर नहीं होगा। If you want to do your own business alone, it will be called as sole proprietorship. It is also called as sole trading concern.
पार्टनरशिप में दोस्तों के साथ बिजनेस कर सकते हैं। जॉइंट हिंदू फैमिली जिसमें पूरी फैमिली के साथ आप मिलकर बिजनेस कर सकते हैं। Joint Hindu family is also called as H U F, full form Hindu undivided family. परिवार के साथ भी बिजनेस कर सकते हो, उसको एच यू एफ कहते हैं। मतलब प्राइवेट सेक्टर में जो हम लोग हैं, अगर हमको बिजनेस करना है तो हमारे पास कितने ऑप्शंस हैं, वो ये चैप्टर आपको सिखाएगा। इन सब के बारे में आप पढ़ने वाले हो। मैंने कहा ना, sole proprietorship, partnership, joint Hindu family, उसके अलावा joint stock company, Tata, Birla, Reliance, ये सब जॉइंट स्टॉक कंपनियां हैं जो शेयर इशू करती है, डिबेंचर इशू करती है। स्टॉक मार्केट होता है, वहाँ पे उनके शेयर्स के दाम आसमान छू रहे हैं, आप सबको पता है। तो उन कंपनीज के बारे में आप पढ़ेंगे, joint stock company and cooperative societies. Cooperative society थोड़ा हटके है, जब वो चैप्टर आएगा डिटेल में आपको समझा दूंगा। जैसे कि आप जिस बिल्डिंग में रहते होंगे वो भी शायद सोसाइटी होगी, कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी कहते हैं उसको। तो जब कोई सोसाइटी किसी बिजनेस को करती है तो वो इसमें आएगा। हो सकता है कि आपकी बिल्डिंग स्टेशन से या मार्केट से बहुत दूर है, तो आपके बिल्डिंग वालों ने सोसाइटी के ग्राउंड फ्लोर पे ही एक जगह लेकर वहाँ पर एक छोटा सा ग्रॉसरी या ग्रोसरी या कोई और छोटी मोटी दुकान डाल दी और सोसाइटी के मेंबर वहाँ से खरीद रहे हैं। तो it's a cooperative society. So when the business is carried on और carried out by a cooperative society, वो इसमें आ जाएगा। तो इस तरह से देखिए, sole proprietorship, partnership, joint Hindu family, joint stock company, cooperative society, इन पांच फॉर्म्स के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। और पांचों फॉर्म्स किस में आएंगे? प्राइवेट सेक्टर में। और इन पांचों फॉर्म्स के क्या-क्या है क्वेश्चंस, फीचर्स है, इनके टाइप्स है। जैसे पार्टनरशिप में पार्टनर्स कितने टाइप्स के होते हैं, पार्टनरशिप बिजनेस कितने टाइप्स का होता है, कंपनीज कितने टाइप्स की होती है, कोऑपरेटिव सोसाइटी कितने टाइप्स का होता है, कितने टाइप्स की होती है, ये सब बातें आपको पता चलेगी। So you will learn about features, types, merits, demerits. Merits मतलब एडवांटेजेस, डीमेरिट्स मतलब डिसएडवांटेजेस, एंड डिस्टिंग्विश बिटवीन। बहुत सारे डिस्टिंग्विश है इसमें भी। Distinguish between sole proprietorship and partnership, distinguish between partnership and joint Hindu family, distinguish between joint Hindu family and cooperative society, cooperative society and, uh, joint stock company. इस तरह से आपको डिस्टिंग्विश इसमें बहुत सारे मिलेंगे। अच्छा लेंदी चैप्टर है, बड़ा चैप्टर है, लेकिन सोचिए इतना बड़ा चैप्टर पढ़ने के बाद भी आपका आधा खत्म होगा। पार्ट वन जो कि क्या है, प्राइवेट सेक्टर। अब आते हैं यहाँ पर, ये चार हो गए, समझ गए, फर्स्ट फोर क्लियर। लेकिन इसका जो सेकेंड पार्ट है वो है नंबर फाइव। ये चारों के बारे में एंड में, चलिए हम लोग एंड में फिर से आठों आठ एक साथ रिवाइज करते हैं। फोर चैप्टर्स को समझने के बाद आप देखिए पांचवा चैप्टर वही है जो चौथा था, नाम वही है, forms of business organisation, but this is part two. ये, ये जो पार्ट वन था, मैंने कहा ना प्राइवेट सेक्टर के बारे में, तो पार्ट टू आपको दिख रहा है किसके बारे में, पब्लिक सेक्टर। हमारे देश में हमारी सरकार, government of India, state government, central government, semi government, municipality, ये लोग मिलके भी बहुत सारे बिजनेस करते हैं, तो वो बिजनेस इसमें आएंगे।
इस चैप्टर में आप लोग सीखने वाले हो। Forms of business organisation part two is about public sector enterprises which are generally run by the government. तो इसके अंदर हम लोग तीन, जैसे इसमें पांच थे, sole proprietorship, joint Hindu family, partnership, joint stock company and cooperative society, इसमें प्राइवेट में, तो इसमें मेनली तीन है और एक और एक्स्ट्रा है बोनस। लेकिन जो हमारे देश में सरकार जो बिजनेस करती है वो तीन टाइप के होते हैं। देखिए उनके नाम है। पहला है डिपार्टमेंटल ऑर्गेनाइजेशन। इसका मैं आपको अगर एग्जांपल दे दूँ तो रेलवे, हमारे देश में जो रेलवे चलाने वाले लोग हैं वो इसमें आते हैं। किसमें? Departmental organisation. Railway is own by central government. कुछ सालों बाद रेलवे के कुछ प्लेटफॉर्म्स और ट्रेन्स का प्राइवेटाइजेशन होने वाला है, अभी तक हुआ नहीं। फिलहाल हमारी, हमारे देश के पूरे रेलवे को जो मैनेज करता है वो है departmental organisation. Railway is a department. Statutory corporation, इसका अगर एग्जाम्पल दूँ तो life insurance corporation of India, insurance company जिसको हम कहते हैं, ये कॉरपोरेशन चलाते हैं। इसके ऊपर कंट्रोल होता है पार्लियामेंट का। पार्लियामेंट होता है ना, लोकसभा राज्यसभा, उसका कंट्रोल होता है। House of people, house of state. Parliament जिसको चलाती है वो स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन, गवर्नमेंट जिसको चलाती है वो डिपार्टमेंटल ऑर्गेनाइजेशन। इसके अलावा government company Bharat heavy electricals limited, जिसको भेल कहते हैं शॉर्ट में, बी एच ई एल, जो कि इलेक्ट्रिकल्स के हैवी इक्विपमेंट्स बनाती है, तो गवर्नमेंट प्रोडक्शन भी करती है। एच एम टी का नाम सुना होगा आपने, हिंदुस्तान मशीन टूल्स लिमिटेड, जो कि ट्रैक्टर्स बनाती है, हैवी मशीनरीज बनाती है। तो ऐसी ऐसी कंपनियां भी हैं जिसमें गवर्नमेंट उन कंपनियों को चला रही है, उनको कहा जाएगा government company. All these are called public sector enterprises. पहला डिपार्टमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, दूसरा स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन। सबका मीनिंग, एग्जाम्पल्स, फीचर्स सब बुक में डिटेल में मिल जाएगा। मैं आपको खाली वन लाइन आइडिया दे रहा हूँ। गवर्नमेंट कंपनी के बारे में सीखोगे। और एक एक्स्ट्रा चीज़ है बोनस, वो है MNC, multinational company. Hindustan Unilever का नाम सुना है, थम्स अप सॉरी पेप्सी है, कोक है, मैकडोनल्ड्स है, ये सब बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो, आ, वर्ल्ड के अलग अलग कंट्रीज़ में अपने आउटलेट्स खोल के बिजनेस कर रहे हैं। They are called MNC, multinational companies और मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन। इनके बारे में आप लोग पढ़ोगे, समझ में आ गया होगा OCM क्या है, पूरा बिजनेस वर्ल्ड के बारे में ही आपको बताने वाला है। इसके अलावा with their of course meaning, features, merits, demerits, ये सब आ जाएगा। इन सब का मीनिंग, फीचर्स, मेरिट्स, डीमेरिट्स और इन सब का आपस में डिस्टिंग्विश बिटवीन। तो फोर और फाइव का लिंक है, ये समझ जाइए। Four is about private sector and fifth is about public sector. इसमें पांच फॉर्म्स है और उसमें मेन तीन है और एक एक्स्ट्रा है चौथा एमएनसी। और इन सब के कॉमन से क्वेश्चंस हैं, इन सब का मीनिंग क्या है, फीचर्स क्या है, मेरिट्स क्या है। OCM is generally full of features, merits, demerits, distinguish between types, classification. OCM में इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। Yes, clear. Chapter number five, अब देखिए चैप्टर नंबर सिक्स। हमारे देश में जो बिजनेस है, बिजनेस वर्ल्ड है, उस बिजनेस वर्ल्ड में जो छोटे बिजनेस करने वाले लोग हैं उनको सपोर्ट करने के लिए हमारे देश में कुछ इंस्टीट्यूट्स काम कर रही है। ये चैप्टर आपको बताएगा कि छोटा-मोटा कारोबार करने वाले, छोटा-मोटा बिजनेस करने वाले लोगों को सपोर्ट करने के लिए कितनी संस्थाएं हमारे देश में काम कर रही है। This chapter is about, you can see, institute supporting business. और ये इंस्टीट्यूट ज़्यादातर कौन चला रहा है? Run by the government. तो मेनली इस चैप्टर में हम तीन इंस्टीट्यूट्स के बारे में पढ़ेंगे और एक ग्रुप के बारे में पढ़ेंगे और एक बैंक के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन इंडियन लेवल पे जो तीन इंस्टीट्यूट है वो खास। तो किसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, ज़रा ध्यान से, इनके बारे में डिटेल पूरा वो चैप्टर आपको सिखाएगा। मैं आपको खाली आइडिया दे रहा हूँ कि ये चैप्टर किसके बारे में है। Institutes which are form by the government generally to support the business world, specially small businesses, उसके लिए है। देखिए, सबसे पहले है SIDBI, S I D B I. इसका फुल फॉर्म है small industrial development bank of India. समझ गए होंगे, स्मॉल इंडस्ट्रीज के लिए बनाया गया है, छोटी छोटी इंडस्ट्रीज को सपोर्ट करने के लिए है, उसको सिडबी कहते हैं। छोटी मोटी इंडस्ट्री शुरू करनी है तो सिडबी से आप हेल्प ले सकते हो, लोन ले सकते हो। हालांकि <clears throat> इन सब में अपडेट्स आए हैं, इनमें कुछ बैंक्स मर्ज हो चुकी है, कुछ बैंक्स को टेक ओवर किया गया है, कुछ बैंक्स प्राइवेटाइज हो चुकी है, लेकिन हमारे पास गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक में जो लिखा है हम आपको वही एक्सप्लेन कर रहे हैं। प्रैक्टिकली इस वक्त <coughs> एक्सक्यूज मी शायद कुछ और चल रहा होगा, लेकिन ये जो बुक में लिखा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। सिडबी is small industrial या small industries development bank of India, जो स्मॉल इंडस्ट्रीज को सपोर्ट करती है। इसके अलावा एक और बैंक है जिसका N A B A R D, NABARD, इसका फुल फॉर्म है national bank for agriculture and rural development. नाम से ही समझ गए होंगे कि ये नेशनल बैंक है जो एग्रीकल्चर के लिए काम करती है और रूरल डेवलपमेंट मतलब गांव के विकास के लिए काम करती है। तो अगर आपको एग्रीकल्चरल लोन चाहिए, अपने गांव को विक-, विकसित करना है, गांव के विकास के लिए लोन चाहिए, तो आप नाबार्ड के पास से लोन ले सकते हैं। SIDBI small industrial development bank और N A B A R D is national bank for agriculture and rural development. और एक इंस्टीट्यूट है खादी ग्रामोद्योग, नाम सुना होगा, Khadi Gramodyog, Khadi and village industries. Khadi village मतलब गांव, इंडस्ट्रीज मतलब उद्योग, कमीशन। तो Khadi and village industries commission जिसको के वी आई सी कहते हैं, ये लोग ज़्यादातर खादी की चीज़ें, खादी के कपड़े, खादी का कुर्ता और हैंडमेड चीज़ें, हैंडलूम, हैंडीक्राफ्ट की चीज़ें बना बना के बेचते हैं। आपने, आपने अपने ग-, शहर में या गांव में आसपास के वी आई सी के आउटलेट्स देखे होंगे, वहाँ पर इस के वी आई सी के द्वारा बनाई गई चीज़ों को बेचा जाता है। तो ये भी एक इंस्टीट्यूट है जो सपोर्ट करती है, जो लोग हाथ, हाथ से, हाथ कारीगर से जो चीज़ें बनाते हैं उनके, उनको सपोर्ट करने के लिए ये संस्था काम कर रही है, K V I C, Khadi and village industries commission. Main ये तीन इंस्टीट्यूट्स है जो इंडिया में, हमारे देश में बिजनेस वर्ल्ड को सपोर्ट करने के लिए काम कर रही है। लेकिन इसके अलावा गांव लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप भी है, जिसको महिला बचत गट कहते हैं, जिसमें गांव की लेडीज़ मिलके एक ग्रुप फॉर्म करते हैं, महिला बचत गट उसको हिंदी में कहते हैं और women self help group English में कहते हैं। वो लोग सब मिलके एक टीम फॉर्म करते हैं, उस टीम में सब लोग अपने सेविंग इन्वेस्ट करते हैं और जब किसी मेंबर को फाइनेंस की ज़रूरत होती है तो वो सेल्फ हेल्प ग्रुप वाले उसको मदद करते हैं, फाइनेंशियल हेल्प करते हैं। बुक में डिटेल में समझ में आ जाएगा। तो ये ग्रुप है जो काम कर रहा है। इसके अलावा हम वर्ल्ड बैंक के बारे में पढ़ेंगे। वर्ल्ड बैंक जब वर्ल्ड लेवल पे कुछ कंटिजेंसीज या कुछ इमरजेंसीज होती है, जैसे कि कहीं पे कोई तूफान आ गया या कहीं पे अर्थक्वेक आ गया, तो ऐसे में बहुत बड़े नुकसान होते हैं, बहुत बड़, बहुत ज़बरदस्त लॉसेस होते हैं, तो उन लॉसेस की भरपाई करनी थोड़ा मुश्किल हो जाती है, गवर्नमेंट के लिए मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में वर्ल्ड बैंक से हम मदद ले सकते हैं। तो वर्ल्ड बैंक के बारे में भी आप लोग पढ़ेंगे इसके बारे में। यानी जनरली आप देखेंगे this chapter is whole about institute supporting the business, और ये इंस्टीट्यूट्स के नाम है। डिटेल में इनके बारे में हम चैप्टर में पढ़ेंगे कि उनके ज़्यादातर उनको लेकर शॉर्ट नोट्स ओरिएंटेड क्वेश्चंस हैं। Seven chapter business environment. Seven chapter आपको बिजनेस के माहौल को स्टडी करना सिखाएगा। ये चैप्टर आपको सिखाने वाला है कि हमारा जो बिजनेस है वो किन चीज़ों पर डिपेंड करता है। एनवायरनमेंट का मतलब क्या होता है? पर्यावरण। कौन-कौन से फैक्टर्स हैं, कौन-कौन से डायमेंशंस हैं जिनके ऊपर हमारे देश का बिजनेस वर्ल्ड या पूरे वर्ल्ड का जो बिजनेस है वो डिपेंड करता है। तो बिजनेस एनवायरनमेंट में पहले तो आप इनका मीनिंग पढ़ोगे, बिजनेस एनवायरनमेंट का मीनिंग क्या है और उसका importance, why is it so important to study about business environment, business environment को स्टडी करना ज़रूरी क्यों है वो आपको सिखाएगा। इसके अलावा उसके डायमेंशंस और फैक्टर्स है, बिजनेस एनवायरनमेंट में कौन-कौन से फैक्टर्स हो सकते हैं, मतलब ऐसे कौन-कौन से घटक हैं। डायमेंशंस और फैक्टर्स को हम हिंदी में घटक समझे, ऐसे कौन-कौन से घटक हैं जिनके ऊपर बिजनेस डिपेंड करता है। तो ऐसे फैक्टर्स है, सबसे पहला इंटरनल, देश के अंदर के फैक्टर्स, एक्सटर्नल, देश के बाहर के फैक्टर्स, नेचुरल फैक्टर्स हो सकते हैं, जैसे कि कई बार बहुत ज़्यादा बारिश होना भी खतरनाक होता है और बारिश नहीं होना भी खतरनाक होता है, बिजनेस के ऊपर उसका असर होता है, they are called natural factors. Earthquake आ गया तो बिजनेस तबाह हो जाते हैं। इसके अलावा सोशल फैक्टर्स, सामाजिक फैक्टर हो सकते हैं, पॉलिटिकल, हमारे देश की सरकार अगर अचानक से गिर जाए तो बिजनेस वर्ल्ड पे बुरा असर हो सकता है। इकोनॉमिक फैक्टर, जिसको हम आर्थिक फैक्टर कहते हैं, टेक्नोलॉजिकल फैक्टर, जब टेक्नोलॉजी बदल जाती है, नई टेक्नोलॉजी आती है तो पुराना, पुरानी टेक्नोलॉजी वाला बिजनेस बंद हो जाता है। मतलब बिजनेस के ऊपर असर करने वाले सारे लोग, वो आप इस चैप्टर में सीखेंगे बिजनेस एनवायरनमेंट में। So what are the factors? Once again, internal, external, natural, social, political, economic, technological, legal factor. कई बार लीगल लॉ, कानून बदल जाता है और वो बिजनेस बंद हो जाता है। महाराष्ट्र में गुटखा और पान मसाला का बिजनेस अलाउड नहीं है, लीगल फैक्टर है वो, इसलिए आप गुटखा और पान मसाला का बिजनेस नहीं कर सकते। किसी और स्टेट में अलाउ है, वहाँ पे कर सकते हो, इस तरह से। और इसके अलावा क्या सीखोगे? प्लस न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी, आप सबको पता होगा 1991 में, डेट भी है यहाँ पे देखिए, फ्रॉम 24 जुलाई 1991 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नई इंडस्ट्रियल पॉलिसी इंट्रोड्यूस की थी इंडिया में, उसका शॉर्ट फॉर्म है एलपीजी।
एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस नहीं, लिक्विड पेट्रोलियम गैस नहीं, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन। तो 1991 में 24 जुलाई से एक नई पॉलिसी इंडिया में आई, उसके बारे में आप लोग सीखने वाले हो। New economic policy of liberalisation, L for liberalisation, P for privatisation and G for globalisation. ये चैप्टर पूरा आपको इसके बारे में सिखाने वाला है, बिजनेस एनवायरनमेंट के बारे में। समझ गए? चैप्टर नंबर 7। अब मैं आपको बताना चाहूँगा आपके सब्जेक्ट का नाम क्या है, फिर से मैं आपको याद दिलाऊं। सब्जेक्ट का नाम है OCM। फुल फॉर्म क्या है? Organisation of commerce and management. तो अब तक ये सातों चैप्टर जो आपने पढ़े ना, ये OC था, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कॉमर्स। पूरा कॉमर्स क्या है, बिजनेस क्या है, ट्रेड क्या है और इंडस्ट्री क्या है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री क्या होती है और कितने तरह के फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस है और उनको सपोर्ट करने के लिए कौन-कौन से इंस्टीट्यूट्स काम कर रहे हैं और बिजनेस एनवायरनमेंट किन-किन चीज़ों पर डिपेंड करता है। बिजनेस, कॉमर्स, ये पूरा आपने 7 चैप्टर्स में पढ़ा। ओ सी हो गया, अभी एम बचा है, एम फॉर मैनेजमेंट। फिलहाल FYJC में मैनेजमेंट को लेकर ये एक ही चैप्टर है जो सबसे एंड में है, देख सकते हैं आप, chapter number 8। It is about introduction to management. So if you are planning to go for MBA, किसी को BMS करना है, MMS करना है, MBA करना है, तो उसके लिए ये चैप्टर बहुत हेल्प करेगा। और इवन नहीं भी करना है तो भी ये chapter as a student of FYJC आपको पढ़ना पड़ेगा। Everyone is the manager of his own life. हम सब अपने लाइफ को मैनेज करते हैं, तो इसलिए हमको अपने लाइफ में चाहे MBA करो नहीं करो, लेकिन लाइफ को मैनेज करना सीखना है। तो मैनेजमेंट क्या है, उसका मीनिंग क्या है, ये चैप्टर आपको सिखाएगा। इंट्रोडक्शन टू मैनेजमेंट, इसमें आप मीनिंग सीखोगे, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स सीखोगे। कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब फीचर्स, मैनेजमेंट के फीचर्स क्या है, उसके लेवल सीखोगे। मैनेजमेंट के लेवल्स 3 होते हैं, सबसे ऊपर होता है टॉप लेवल, उसके बाद होता है मिडिल लेवल और उसके बाद होता है लोअर लेवल। 3 लेवल के मैनेजमेंट होते हैं, उनको लेकर क्वेश्चंस आते हैं, डिस्टिंग्विश भी आता है। इसके अलावा management as art, management as science and management as profession. Management 3 words को लेकर क्वेश्चन आता है कि management is an art, do you agree और not, management is a profession, management is a science. उसके ऊपर कुछ आर्ग्यूमेंट्स है, कमेंट्स है और उसके ऊपर डिस्कशन होगा और ट्रू और फॉल्स विथ रीजंस में आ सकता है, या जस्टिफाई दिस सेंटेंस में आ सकता है कि मैनेजमेंट इज एन आर्ट। जैसे book keeping is an art, वैसे management is also an art, it is also a science and it has become a profession as well. So management art है, साइंस है, प्रोफेशन है। इसके अलावा डिस्टिंग्विश बिटवीन आएगा आपको, टॉप लेवल और मिडिल लेवल का डिस्टिंग्विश बताओ, मिडिल लेवल और, अ, लोअर लेवल का डिस्टिंग्विश बताओ। ये सब आपको जिन जिन में डिस्टिंग्विश बिटवीन है वो लिखा हुआ है यहाँ पे। कितने चैप्टर्स हो गए? 8 OCM के, और आठों को मैं एक बार हमेशा की तरह ऊपर ऊपर से समझा दूं आपको फिर से। फर्स्ट चैप्टर है इंट्रोडक्शन, जिसमें पूरा कॉमर्स और बिजनेस के बारे में आपको पता चलेगा। बिजनेस उसका बहुत बड़ा चार्ट है जो हम आपको during lectures, online lectures explain करेंगे। सेकंड चैप्टर सिर्फ ट्रेड के बारे में, ट्रेड के टाइप्स, ट्रेड का classification, home trade, foreign trade, retail trade, wholesale, import, export, ये सब। Third, small scale industries and business के बारे में, अगर आपको छोटा मोटा कारोबार, इंडस्ट्री और बिजनेस करना है तो उसके लिए एक एक्ट पास किया गया है, M S M E D act, आप देख सकते हैं 2006 में, और इसमें ये जो क्वेश्चन है उनका क्लासिफिकेशन, इंपॉर्टेंस, क्या-क्या चैलेंजेस आपके सामने आएंगे जब आप स्मॉल स्केल इंडस्ट्री शुरू करोगे और कैसे आप स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को सेटअप कर सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं। Forms of business organisation part 1 में आप 5 फॉर्म्स के बारे में पढ़ोगे, जिसमें सोल प्रोप्राइटरशिप है, उसके बाद जॉइंट हिंदू फैमिली है, पार्टनरशिप फर्म है, कोऑपरेटिव सोसाइटी है, जॉइंट स्टॉक कंपनी है, इन पांचों फॉर्म्स के बारे में पढ़ोगे। बड़ा चैप्टर इंपॉर्टेंट भी है, डिस्टिंग्विश बिटवीन बहुत सारे हैं इसमें। ये पार्ट 2 है फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, इसके अंदर आप गवर्नमेंट के द्वारा चलाए जाने वाले जो है पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज, उसमें डिपार्टमेंटल अंडरटेकिंग है, उसके बाद, अ, कोऑपरेटिव, अ, सॉरी स्टैट्यूटरी कॉपरेशन है, उसके बाद गवर्नमेंट कंपनी है, एमएनसी है, उसके बारे में पढ़ोगे। और इसके अलावा इन सब के फीचर्स, मेरिट्स, डीमेरिट्स, डिस्टिंग्विश, वो सब आपको इसमें मिल जाएगा। पब्लिक सेक्टर के बारे में mainly chapter number 5, 6 chapter आपको बताएगा कौन से इंस्टीट्यूट्स है जो बिजनेस को सपोर्ट करते हैं। इसमें 3-4 इंस्टीट्यूट के नाम ले लिए मैंने, जैसे सिडबी है, नाबार्ड है, केवीआईसी है, इसके अलावा महिला बचत गट है, और इसके अलावा वर्ल्ड बैंक के बारे में आप पढ़ेंगे। सातवां चैप्टर है बिजनेस एनवायरनमेंट, यानी कि बिजनेस का पर्यावरण किन किन चीज़ों पर डिपेंड करता है, उसका मीनिंग, इंपॉर्टेंस, कौन कौन से फैक्टर्स पे बिजनेस वर्ल्ड डिपेंड करता है, उन फैक्टर्स के बारे में हम पढ़ेंगे। अलग अलग फैक्टर्स है जैसे external, internal, legal, natural, social, economical, political, ये सब फैक्टर्स के बारे में पढ़ोगे। टेक्नोलॉजिकल, इन सब फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। इसके अलावा नई इकोनॉमिक पॉलिसी जो 1991 में इंट्रोड्यूस की 24 जुलाई को गवर्नमेंट ने, उसके बारे में आप पढ़ोगे। LPG, liberalisation, privatisation and globalisation, और सबसे आखिर में introduction to management, M for management, what is management, उसका मीनिंग क्या है, उसका, उसके फीचर्स क्या है, प्लस मैनेजमेंट के लेवल्स क्या है, और प्लस मैनेजमेंट आर्ट है या साइंस है या प्रोफेशन है, ये आप सीखोगे। और डिस्टिंग्विश बिटवीन, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, पूरा स्क्रीनशॉट ले लीजिए। वैसे तो आप सबके पास गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक होगी, उसमें ये सब है, लेकिन एट अ ग्लांस एक लेक्चर में, एक वीडियो में मैं आपको कितना बता सकता हूँ उतना मैंने बता दिया। तो ये और एक सब्जेक्ट का हमारा इंट्रोडक्शन हो गया, OCM। इसके पहले हमने बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी के इंट्रोडक्शन और सिलेबस को लेकर 2 वीडियोस बनाए, लेकिन OCM हमारा एक वीडियो में कंप्लीट हो गया। अगला वीडियो जो आएगा वो इकोनॉमिक्स को या एसपी को और मैथ्स को लेकर होगा। जो सबसे पहले बनेगा वो सबसे पहले आपके सामने रहेगा। तब तक के लिए इंतज़ार कीजिए और इस वीडियो को और इसके पहले के जितने भी वीडियोस बने हैं उनको ध्यान से देखिए और गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक जल्द से जल्द ले लीजिए। अगला वीडियो आ रहा है बहुत जल्दी, तब तक के लिए बाय, ऑल the best.